शिक्षक नियुक्ति के लिए आयोग, कैबिनेट ने नियमावली को दी मंजूरी, शिक्षा विभाग ने जारी की अधिसूचना। बिहार में अब पहली से बारहवीं तक के शिक्षकों की नियुक्ति आयोग के माध्यम से होगी। इसके लिए आयोग परीक्षा लेगा। कोई भी अभ्यर्थी अधिकतम तीन बार परीक्षा में बैठ सकेंगे। किस आयोग को परीक्षा लेने की ज़िम्मेदारी मिलेगी, राज्य सरकार यह बाद में तय करेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में सोमवार को हुई राज्य की कैबिनेट की बैठक में बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियमावली 2023 को मंजूरी दे दी गई है। शिक्षा विभाग ने इसकी अधिसूचना भी जारी कर दी है। मालूम हो कि वर्ष 2006 से ग्राम पंचायतों और नगर निकायों के माध्यम से राज्य में शिक्षकों की नियुक्ति हो रही थी। सत्रह वर्षों बाद में यह सबसे बड़ा बदलाव किया गया है। नई नियमावली में साफ़ तौर से कहा गया है कि सी टेट और बी टेट बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण ही आयोग द्वारा आयोजित परीक्षा में बैठ सकेंगे। साथ ही बिहार के स्थायी निवासी ही आवेदन कर सकेंगे। पूर्व से नियोजित शिक्षक भी अगर चाहें तो इस परीक्षा में बैठ सकेंगे। इसके लिए उन्हें आयु सीमा में अधिकतम दस वर्ष तक की सशर्त छूट मिलेगी। नई नियुक्ति नियमावली सोमवार से ही प्रभावी हो हो गई है। आज के बाद किसी भी शिक्षक की नियुक्ति आयोग की परीक्षा से ही होगी। आयोग के माध्यम से नियुक्त शिक्षक राज्य सरकार के कर्मचारी कहे जाएँगे। मालूम हो कि अब तक ग्राम पंचायत और नगर निकायों के माध्यम से शिक्षकों की नियुक्ति होती थी।